हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Eg study. दोस्तों आज हम लोग biodata बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि कृपया आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अंत तक देखें। तो देखिए यहाँ पहले सबसे पहले हम लोग बात करेंगे biodata. तो biodata का मतलब होता है बायोग्राफिकल डिटेल्स। अब हम लोग जानेंगे हिंदी में कि बायोग्राफिकल डिटेल्स होता क्या है। तो देखिए बायोग्राफिकल डिटेल्स का मतलब हुआ कि आप का कैपेसिटी क्या है, एबिलिटी क्या है, आपको क्या है खास, आप अपने बारे में बताइए। अब हम लोग जानेंगे कि इसका यूज कहाँ कहाँ होता है। तो देखिए biodata के यूज बहुत जगह पे होता है। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि biodata के यूज किसी कंपनी में जैसे आप काम करने के लिए जाते हैं तो वहाँ biodata आपका मांगा जाएगा, या किसी इंस्टीट्यूट में, इंस्टीट्यूट में आप पढ़ाने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ biodata मांगा जाएगा, और या शादी और vivah में मांगा जाता है कि आप अपना biodata दीजिए। तो देखिए अब हम लोग biodata बनाना स्टार्ट करते हैं कि कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले लिखेंगे नेम, ठीक है, नेम। तो नेम अपना लिख लेंगे। तो जैसे हम लिखते हैं यहाँ अंजलि कुमारी, आप अपना नाम लिख लें। बॉयज हो तो बॉयज अपना नाम लिखे, या गर्ल्स है तो गर्ल्स अपना नाम लिखे। उसके बाद देखिए यहाँ लिखेंगे डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ लिख लेंगे। डेट ऑफ बर्थ को शॉर्ट में डी ओ बी भी लिख सकते हैं। तो लिख लेते हैं हम अपना डेट ऑफ बर्थ, आप अपना लिख लें पाँच दस दो हज़ार दो, ठीक है, जैसे कि आप अपना लिख लें। उसके बाद है सेक्स। तो सेक्स का मतलब होता है लिंग, जैसे कि आप लड़का है तो मेल लिखेंगे और लड़की है तो फीमेल। तो हम लिख लेते हैं यहाँ फीमेल, फीमेल लिख दिए। आप अगर जो है आप लड़का है तो मेल लिखे या लड़की है तो फीमेल लिखे, तो हम यहाँ लिख दिए फीमेल। उसके बाद हाइट लिखेंगे, तो जो आपका हाइट है वो लिख दे। जैसे कि मेरा हाइट है पाँच फुट छः इंच, तो लिख दें यहाँ जो आपका हाइट हो। उसके बाद देखिए यहाँ ब्लड ग्रुप है, तो आप अपना यहाँ ब्लड ग्रुप लिखेंगे, तो हम लिख देते हैं अपना ओ पॉजिटिव, ठीक है। उसके बाद लैंग्वेज नोन, लैंग्वेज नोन का मतलब कि आप कौन कौन सा भाषा जानते हैं, तो जो जो भाषा जानते हैं उसका आप लिख ले भाषा हिंदी एंड इंग्लिश।
Hindi and English. उसके बाद यहाँ है रिलीजन। रिलीजन का मतलब होता है धर्म। जैसे आप या हिंदू है तो हिंदू लिखे, या मुस्लिम है तो मुस्लिम लिखे। तो देखिए हम लिख देते हैं हिंदू। इसके बाद कास्ट, तो हिंदू में आप कौन सा कास्ट है, तो जैसे आप लिख दीजिए, लिख दिए। इसके बाद है नेशनलिटी, आप कहाँ के रहने वाले हैं, तो इंडियन है। उसके बाद देखिए यहाँ एप्रियंस, एप्रियंस मीन्स होता है दिखाई देना, आप कैसा दिखते हैं। तो देखिए गर्ल्स हैं तो देखिए सुंदर दिखती हैं तो गर्ल्स के लिए आता है फेयर, ठीक है, या और लिख सकते हैं इसके बाद और लिख सकते हैं स्मार्ट लुक। और बॉयज हैं तो सुंदर की जगह पे हैंडसम लिखें, ठीक है। उसके बाद है हॉबी, तो हॉबी मतलब कि आपका क्या है, इच्छा है। तो देखिए आपका क्या शौक है, तो मानिए मेरा शौक है जैसे बुक पढ़ने का, नॉवेल्स पढ़ने का, तो यहाँ लिख देंगे रीडिंग बुक एंड नोवेल। उसके बाद लिख देंगे और क्या है आपका, जैसे गर्ल्स है तो कुकिंग एक्सेट्रा, जो भी आपका हॉबीज है, शौक है, वो लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है एकेडमिक क्वालिफिकेशन। एकेडमिक क्वालिफिकेशन में आपकी योग्यता क्या है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले होगा मैट्रिक आप करेंगे तो मैट्रिक कौन सा बोर्ड से किए हैं, तो जैसे आप अपना बोर्ड का नाम लिख लें, जैसे आप बिहार बोर्ड से किए हैं तो B A B S E B Patna, और आप अगर सी बी एस ई से किए हैं तो सी बी एस ई लिख लेंगे। तो देखिए जैसे हम लिख देते हैं B S E B Patna. इसके बाद है पासिंग ईयर, तो जोन सा साल में आप पास किए हैं उस साल का नाम लिख लें। तो जैसे हम पास किए हैं 2010 में, तो लिख ले आप 2010। उसके बाद आपका परसेंटेज क्या है, देखिए यहाँ है उसका परसेंटेज, आप एग्जाम में कितना परसेंट लाए, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ एक मिस्टेक है, यहाँ लिखेंगे डिवीजन, यहाँ डिवीजन लिख लेंगे कि आप कौन सा डिवीजन से पास किए हैं। तो मान लीजिए यहाँ लिख देते हैं फर्स्ट ठीक है। उसके बाद यहाँ से लिखेंगे ये डिवीजन लिख करके, उसके बाद परसेंटेज, तो आप ये कितना परसेंट है, जैसे हम यहाँ लिख देते हैं एग्जाम्पल के तौर पे 85%। उसके बाद है देखिए, उसके बाद बी एस सी बी के बाद है कि मैट्रिक के बाद है कि कोई इंटर करते, इंटर इसके बाद करते हैं सभी लोग, तो इंटर करते हैं तो जो Science लेते हैं उसके लिए हो गया इंटर में बोलेंगे I S C, और जो आर्ट्स लेते हैं उसके लिए आई ए, और जो कॉमर्स लेते हैं उसके लिए आई कॉम। तो मानिए जैसे हम Science से हैं तो लिख देंगे यहाँ, पहले लिखेंगे तो इंटरमीडिएट। उसके बाद देखिए I S C हम लिख दिए, इंटरमीडिएट हम Science सीखे तो Science. उसके बाद बोर्ड का नाम लिखेंगे तो देखिए अब ये है बिहार बोर्ड से, तो लिख देते B S E B Patna. उसके बाद कौन सा ईयर्स में आप पास किए तो लिख देते हैं यहाँ 2012। उसके बाद इसमें कौन सा डिवीज़न है आपका, तो फर्स्ट। इसके बाद इसमें परसेंटेज, तो जैसा कि आप परसेंटेज दे सकते हैं, आपका जितना परसेंट आया उतना परसेंट लिख देते, तो हम जैसे लिख देते हैं 82%, ठीक है। इसके बाद है आपका क्वालिफिकेशन, और जैसे कि आप बीएससी कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद होगा ग्रेजुएशन, तो ग्रेजुएशन में आप कौन सा सब्जेक्ट लिए, जैसे आप लिए होंगे math, फिजिक्स, केमिस्ट्री, तो वो हो गया बीएससी, उसको बोलते हैं बीएससी, ठीक है। अगर आप इंग्लिश, ये हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स ये सब लिए होंगे तो ये हो गया बीए, ठीक है। तो हम लिए होंगे बीएससी, तो यहाँ लिख देंगे कौन सा आप कहाँ से कर रहे हैं, तो जैसे हम लिख देते हैं पटना यूनिवर्सिटी को लिखते हैं पीयू, ठीक है, पटना यूनिवर्सिटी शॉर्ट में लिख दिए। अब इसके बाद हम लिखेंगे जैसे हम इसमें है ए पेयरिंग में 2014 में, ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे 2014 सेकेंड ईयर लिख देंगे, सेकेंड ईयर परसुइंग, मतलब कि मेरा सेकेंड ईयर चल रहा है अभी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद देखिए एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, तो एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन में जैसे कि आप कुछ एक्स्ट्रा किए हुए हैं, जैसे एक कंप्यूटर टाइपिंग किए हुए हैं या डिप्लोमा किए हुए हैं या कुछ किए हुए हैं, तो यहाँ लिखेंगे। तो एडवांस में जैसे हम लिख देंगे यहाँ कि देखिए एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन में लिख देंगे कि एडवांस में आप क्या किए हुए हैं, तो एडवांस में हम लिख देंगे यहाँ एडवांस, एडवांस में लिख देंगे डिप्लोमा, डिप्लोमा जैसी से जैसी से आप किए हुए हैं इन, जैसे हम लिख देंगे डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। उसके बाद यहाँ लिख देंगे कंप्यूटर में हम टाइपिंग किए हुए हैं तो फर्स्ट ये हो गया। उसके बाद दूसरा में लिख देंगे कि टाइपिंग, आप अपना स्पीड लिख देंगे, जैसे स्पीड है मेरा पचास प्लस जैसे, तो आप लिख दें पचास प्लस स्पीड। इसके बाद आप जो कुछ भी किए हुए हैं उसको लिख सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आप डी सी ए किए हुए हैं तो लिख देंगे यहाँ डी सी ए, या मानिए आप I T I किए हुए हैं तो लिख देंगे आई I T. आप जो कुछ भी किए हुए हैं यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है फैमिली डिटेल्स। तो फैमिली डिटेल्स में हम लोग कैसे लिखेंगे, देखिए सबसे पहले लिखेंगे ग्रैंड फादर्स नेम। तो आपका जो ग्रैंड फादर्स नेम है वो लिख देंगे। तो यहाँ हम लिख देंगे अपने ग्रैंड फादर्स नेम, तो यहाँ लिख देंगे श्री, जो आपका ग्रैंड फादर्स नेम है वो लिख दे, जैसे हम लिख देते हैं। इसके बाद आप अपना लिखेंगे यहाँ फादर्स नेम, तो फादर्स नेम आपका जो है वो लिख दे फादर्स नेम। इसके बाद लिखेंगे मदर्स नेम, तो मदर्स नेम लिख दे श्रीमती एस एम टी श्रीमती। उसके बाद अपना मदर्स नेम यहाँ लिख दे। इसके बाद देखिए यहाँ क्या है सिस्टर, तो आपके पास जितने सिस्टर है उस सिस्टर का नेम लिख देंगे यहाँ। तो जैसे हम लिख देते हैं प्रीति कुमारी, जो कर रही है उसका लिख देंगे। तो देखिए जैसे स्टूडेंट है तो लिख देंगे यहाँ स्टूडेंट, ठीक है। उसके बाद है ब्रदर्स, तो आपका जितने ब्रदर्स उतने का लिख दें नाम। उसके बाद जो है क्या कर रहा है, तो जैसे हम लिख देते हैं यहाँ गोलू, गोलू कुमार जो है, जैसे स्टूडेंट है तो लिख देते हैं यहाँ स्टूडेंट। इसके बाद हम लोग लिखेंगे एड्रेस, ठीक है। देखिए यहाँ एड्रेस, तो एड्रेस में आप अपना विलेज लिख देते, तो जैसे हम लिख देते हैं विलेज, आप अपना विलेज का नाम लिख दें, जैसे हम लिख देते हैं यहाँ लोगुराव, आप अपना जो विलेज है उसका नाम लिख दें। उसके बाद लिखेंगे पीओ, पीओ का मतलब होता है पोस्ट ऑफिस, तो पोस्ट ऑफिस आप अपना लिख ले, जैसे हम लिख देते हैं। इसके बाद लिख ले पुलिस स्टेशन, स्टेशन जहां आपका पुलिस स्टेशन हो, तो जैसे हम लिख देते हैं पुलिस स्टेशन यहाँ।
इसके बाद आप जोन सा डिस्ट्रिक्ट में पढ़ते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का यहाँ नाम लिखेंगे, तो लिख देते हैं हम जैसे वैशाली। इसके बाद लिखेंगे पिन कोड, तो पिन कोड लिख देंगे यहाँ। इसके बाद स्टेट लिखेंगे कि जोन सा स्टेट में आप पढ़ते हैं उस स्टेट का नाम लिखेंगे यहाँ। ऐसे यहाँ हो गया मेरा biodata कंप्लीट हो गया। तो आशा करते हैं कि वीडियो आप लोगों को समझ में आएगा, तो कृपया।